Friend, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी chicken Malai kebab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये कबाब बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने पे। ये आप अफ्तार में या फिर ईद के मौके पे भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए chicken. यहाँ पे मैंने बोनलेस वाले chicken लिया है, आप चाहें तो विथ बोन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है chicken, और आप जिस क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उस क्वांटिटी में आप अपने हिसाब से ले लीजिए। और इसमें मैंने डाला है लगभग 200 ग्राम chicken, और chicken को हम डाल देंगे। और यहाँ पे एक चम्मच मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर, और एक एक चम्मच डालेंगे अदरक का पेस्ट, और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से या फिर हाफ टी स्पून के करीब। ऊपर से ऐड करेंगे वन टेबल स्पून ऑयल, और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका लीड लगा के कम से कम इसे पाँच मिनट तक हम पकाएंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। अब चलते हैं इसकी दूसरी तैयारी भी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और उसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा भी आप ले सकते हैं। इसमें हम थोड़े से दूध डालेंगे और इस तरह से इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। थोड़े से दूध डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें। और दूध मैंने लगभग लगभग हाफ कप ले लिया है, यानी कॉफ़ी वाले मग से एक हाफ मग मैंने ले लिया है। अब बाकी के दूध को भी इसमें हम ऐड कर देंगे और इसका एक पतला सा घोल जैसा तैयार कर लेंगे। अब चलिए chicken को भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं chicken अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, पर इसमें थोड़ा पानी है तो हम इसके पानी को अच्छे से ड्राई कर लेंगे। तो चलाते जाएंगे और इसका पानी भी हम अच्छे से ड्राई कर लेंगे। और ये chicken अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो इसको इस तरह से हाथों से इस तरह से प्रेस करते जाएंगे जिससे ये अच्छे से श्रेड हो जाए। चलाते जाएंगे और इस तरह से हाथों से इस तरह से दबाते जाएंगे। ये देखिए अच्छे से श्रेड हो गए। अब इनको हम एक बॉल में निकाल के ट्रांसफ़र कर लेंगे और इन्हें हम ठंडा होने देते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून बटर। आप यहाँ पे ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन बटर लेने से इसका जो टेस्ट है बढ़ जाता है बहुत। और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया जो मैंने बहुत ही बारीक उसको चॉप कर लिया। और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये अच्छे से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, तब तक इसे फ्राई करना है। इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा सौटे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा प्याज का कलर जो है चेंज हो गया है। अब हमने जो मिक्सचर बनाया था दूध और कॉर्नफ्लावर का, उसको इसमें हम डालेंगे।
डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चीज़ के क्यूब। अमूल चीज़ मैंने ये डाला है और दूध के ऊपर की जो मलाई होती है ना, उसको मैंने आधा कटोरी ले लिया है। अभी इन सारी चीज़ों को मैंने डाल के अच्छे से इन्हें पकाना है। बहुत अच्छे से पकाना है ताकि ये मिक्सचर जो है अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए, तब तक इन्हें अच्छे से हमें पका लेना है। और यहाँ पे मैंने नमक नहीं डाला है, आप टेस्ट के हिसाब से नमक थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। अब इन्हें अच्छे से हम पकाते जाएंगे जब तक ये मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। अभी आप देख सकते हैं मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, पैन को छोड़ने लगा है, तो बस ये अब रेडी है। पहले इसे हम ठंडा करेंगे तो ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिक्सचर पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। chicken के साथ इसे ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने, मुझे नमक कम लग रहा था तो मैं डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। बारीक कटे हुए हरी मिर्च और बारीक कटे हुए हरा धनिया डालेंगे। और यहाँ पे हम डालेंगे ब्रेड क्रम्स। तो मैंने ब्रेड को, चार पीस ब्रेड को मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसको पाउडर बना लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें जो है वो एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। आप क्या करेंगे, इनको कबाब की शेप देंगे। तो ये थोड़े हाथों पे चिपकते हैं, तो इसके लिए आप थोड़े से हाथों में ऑयल लगा लें और इस तरह से कबाब की शेप में बना के रेडी कर लेंगे। तो सारे कबाब को हम इस तरीके से बना के रेडी कर लेंगे। अब चलते ही इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। ये सारे कबाब बन के रेडी हो चुके हैं। चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल पहले से ही गर्म करके रख लिया है। अब एक एक करके इसमें हम डालेंगे। आप चाहें तो इसे अंडे में डिप करके उसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगा के भी फ्राई कर सकते हैं या सिंपल ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, दोनों ही बहुत अच्छे लगेंगे। तो इस तरह से दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। और लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा क्रीमी कबाब बनके रेडी हो चुका है। चलिए इन्हें हम सर्व कर लेते हैं। देख सकते हैं कि हमारे जो कबाब जो हैं कितने ज़्यादा टेस्टी, कितनी डिलीशियस लग रहे हैं। चलिए मैं इन्हें तोड़ के आप लोगों को दिखाती हूँ ये कैसे लग रहे हैं। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बेहद पसंद आने वाली है। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं और भी इसी तरीके से टेस्टी टेस्टी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.